hello doston, आज की इस वीडियो में हम Global Politics की Unit 2 के Chapter 1 को समझेंगे। यहाँ पर दोस्तों चैप्टर का नाम है वैश्वीकरण से विवैश्वीकरण और उत्तर वैश्वीकरण। दोस्तों यहाँ पर मैंने जो नोट्स तैयार किए हैं ये मैंने दोस्तों ड्यू एस ओ एल की बुक से तैयार किए हैं। हालांकि दोस्तों आप ओपन के Student हों या रेगुलर के Student हों, सभी के लिए ये यूज़फुल है। कई बार दोस्तों एनसी वेब के स्टूडेंट्स भी पूछते हैं कि सर क्या ये हमारे लिए यूज़फुल है। तो देखिए दोस्तों, अगर आपका सिलेबस सेम है तो ये आपके लिए पूरी तरह यूज़फुल है। मतलब मेन आप सिलेबस देखा करिए कि अगर आपका सिलेबस मैच कर रहा है पूरी तरह तो फिर ये आपके लिए पूरी तरह यूज़फुल है। तो मेन आपका सिलेबस होता है। तो यहाँ पर दोस्तों हमारा टॉपिक है वैश्वीकरण का इतिहास और उत्पत्ति। लेकिन दोस्तों यहाँ पर आगे बढ़ने से पहले यहाँ पर एक बात आप समझ लो। देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपको वैश्वीकरण का अर्थ अच्छे से पता होना चाहिए कि वैश्वीकरण क्या होता है, वैश्वीकरण का क्या अर्थ है, इसकी क्या परिभाषा है, क्या इसकी विशेषताएं हैं। अब दोस्तों यहाँ पर आप बात को समझिए, वैश्वीकरण क्या होता है, इसकी क्या विशेषताएं हैं, इसके ऊपर मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बनाई है। अगर दोस्तों आप उस वीडियो को देख लोगे तो आपको काफ़ी अच्छे से वैश्वीकरण का अर्थ समझ में आ जाएगा। वो वीडियो दोस्तों आपको Playlist में मिल जाएगी। तो दोस्तों इस वीडियो को देखने के बाद आप उस वीडियो को भी देख लेना। 14 से 15 मिनट तक की वीडियो है, लेकिन वो आपके लिए काफ़ी यूज़फुल है। ठीक है, आपको एक बेसिक एक बेसिक अंडरस्टैंडिंग आपको उस वीडियो से मिल जाएगी वैश्वीकरण के बारे में। आपको वैश्वीकरण का अर्थ, उसकी उससे संबंधित जो भी विशेषताएं हैं वो आपको काफ़ी अच्छे से समझ में आ जाएगा। आई बटन पर मैं वीडियो का लिंक दे दूंगा या फिर Playlist में आपको वीडियो मिल जाएगी। तो दोस्तों आगे बढ़ रहे हैं और यहाँ पर बात करते हैं वैश्वीकरण का इतिहास और उत्पत्ति की। अब देखिए दोस्तों, वैश्वीकरण कब शुरू हुआ, इस प्रासंगिक प्रश्न के कई उत्तर हैं और इसे देखने के कई तरीके हैं। कुछ विद्वानों का मानना है कि दुनिया भर में अंतर संबंध और आदान प्रदान के संदर्भ में वैश्वीकरण प्रागैतिहासिक काल से अस्तित्व में है, जबकि अन्य इसे एक समकालीन घटना मानते हैं। कहने का मतलब दोस्तों ये है कि कई सारे जो विद्वान हैं दोस्तों वो अलग-अलग राय रखते हैं वैश्वीकरण को लेकर। कई सारे जो विद्वान हैं वो मानते हैं कि जो वैश्वीकरण है वो प्राचीन काल से होता चला आया है, और कई सारे विद्वान हैं जो ऐसा मानते हैं कि जो वैश्वीकरण जो वैश्वीकरण है, जो ग्लोबलाइजेशन है, ये एक समकालीन घटना है। समकालीन मतलब ये वर्तमान समय की एक घटना है, मतलब ज़्यादा पुरानी नहीं है। तो, तो मतलब हम ये हम ये कह सकते हैं कि अलग-अलग विद्वान इस पर अलग-अलग तरह से अपनी राय यहाँ पर रखते हैं। मैनफ्रेड स्टीगर ने वैश्वीकरण के इतिहास को प्रागैतिहासिक, पूर्व, अब यहाँ पर देखिए दोस्तों, हम यहाँ पर मैनफ्रेड स्टीगर और जॉर्ज रिचर के, के द्वारा जो भी ग्लोबलाइजेशन के बारे में जो भी बातें की गई हैं, ग्लोबलाइजेशन की उत्पत्ति और इतिहास के बारे में। तो इनके द्वारा जो बातें की गई हैं यहाँ पर हम इनको देख रहे हैं। ड्यू एसओएल की बुक में इन्हीं दो विचारकों को ही मेनली शामिल किया गया है। जब हम बात करते हैं वैश्वीकरण के इतिहास और उत्पत्ति की, तो इन्हीं दो विचारकों को मुख्य रूप से शामिल किया गया है। तो मैं यहाँ पर इन्हीं को पढ़ा रहा हूँ। इसके अलावा कई सारे दूसरे भी विद्वान हैं जो वैश्वीकरण के बारे में बताते हैं। तो आइए वापस से यहाँ पर आते हैं। तो यहाँ पर देखिए, मैनफ्रेड स्टीगर ने वैश्वीकरण को, ग्लोबलाइजेशन के इतिहास को प्रागैतिहासिक, पूर्व आधुनिक, प्रारंभिक आधुनिक, आधुनिक और समकालीन काल काल में मतलब बांटा है। जबकि जॉर्ज रिचर के ने अपनी पुस्तक ग्लोबलाइजेशन ए बेसिक टेक्स्ट में ग्लोबलाइजेशन के इतिहास को कठोर चक्र, युग, घटनाओं और व्यापक हाल के परिवर्तनों के संदर्भ में पहचाना है। यह अनुभाग इन्हें संबोधित करने का प्रयास करता है। तो यहाँ पे दोस्तों सामान्य बातें थी, I hope यहाँ पर आपको समझ में आ गया होगा। यहाँ पर बस यही बातें बताई गई कि जो वैश्वीकरण है, ठीक है, ये कब से शुरू हुआ, तो विद्वान इस पर अपनी अपनी राय रखते हैं। कई सारे विद्वान मानते हैं कि बहुत प्राचीन समय से वैश्वीकरण शुरू हो गया था और कई सारे जो विद्वान हैं वो मानते हैं कि जो वैश्वीकरण है वो एक समकालीन घटना है। और इसके साथ ही मैंने यहाँ पर आपको बताया कि वह वैश्वीकरण से संबंधित ऑलरेडी एक वीडियो मैंने बनाई है जो कि आपके लिए काफ़ी यूज़फुल है। Playlist में वो वीडियो आपको मिल जाएगी, उससे आपको काफ़ी ज़्यादा वैश्वीकरण के बारे में काफ़ी ज़्यादा जानकारी मिलेगी। तो यहाँ तक आपको I hope सारी बातें क्लियर हुई होंगी। अब दोस्तों यहाँ पर हम बात कर रहे हैं वैश्वीकरण के इतिहास की मैनफ्रेड स्टीगर की संकल्पना। तो मैनफ्रेड स्टीगर की क्या संकल्पना रही है वैश्वीकरण के इतिहास को लेकर, ग्लोबलाइजेशन की हिस्ट्री को लेकर, तो हम अब हम इसे समझ रहे हैं। तो पहला इन्होंने क्रम में बांटा है, वैश्वीकरण को क्रम में बांटा है। तो इन्होंने पहला पूर्व ऐतिहासिक काल के बारे में बात की गई की है इन्होंने कि जो वैश्वीकरण है उस उसको दोस्तों इन्होंने अलग-अलग चरणों में बांटा है। तो यहाँ पे पहला है पूर्व ऐतिहासिक काल। लगभग 12,000 साल पहले वैश्विक मानव फैलाव तब शुरू हुआ जब खानाबदोश समूह अपने साइबेरियाई पूर्वजों के बाद दक्षिण अमेरिका पहुँचे। 10,000 साल पहले कृषि में बदलाव बदलाव के कारण कुछ प्रमुख उपजाऊ क्षेत्रों में समाज समाज बस गए, जिसके परिणाम स्वरूप जनसंख्या वृद्धि और विशेष सामाजिक वर्ग विकसित हुए। इस पॉइंट को दोस्तों आप सामान्य रूप से इस तरह से समझ सकते हैं कि इस समय ये जो पूर्व ऐतिहासिक काल था, इस समय लोग एक जगह से दूसरी जगह घूमते थे और नई जगहों पर बसने लगे थे। लोगों ने कृषि की शुरुआत की और खेती करने लगे और इससे लोगों की संख्या बढ़ी और विभिन्न सामाजिक समूह बनने लगे। मतलब दोस्तों आप यूँ कह सकते हैं कि एक ऐसा काल था पूर्व ऐतिहासिक काल, जब लोग एक जगह से दूसरी दूसरी जगह घूमते थे, ठीक है, और नई जगहों पर बसते थे। हालांकि फिर इसी बीच कृषि की भी शुरुआत हुई थी। ऐसा नहीं कि बिल्कुल कृषि की, जैसे कि हम कहते हैं कि बिल्कुल कृषि की शुरुआत हो गई और लोग वहीं पर पूरी पूरी तरह बस गए, ऐसा नहीं है। हाँ, स्टार्टिंग यहाँ, यहाँ पर आप यूँ समझ सकते हैं कि ये एक स्टार्टिंग पॉइंट है कि कृषि की शुरुआत हुई, फिर धीरे धीरे थोड़े बहुत समाज बनने लगे, ठीक है। तो ये सामान्य बातें थी यहाँ पर, ठीक है। तो ये I hope यहाँ पर ये आपको समझ में आया होगा, ठीक है। बहुत सामान्य बातें हैं यहाँ पर ये। इसके बाद है पूर्व आधुनिक काल। अब ये का-, काल कब से कब तक का है, तो देखिए 3500 ईसा पूर्व से 1500 सीई, ठीक है, मतलब ये ईसा पूर्व है ना, तो ये ईस्वी है, तो प-, 3500 ईसा पूर्व से 1500 ईस्वी, ईस्वी कह लो या सी हटाई दो, ठीक है, कॉमन एरा भी कहते हैं इसे, सी ई भी कहते हैं, या सिर्फ आप ई भी लगा सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। तो ये समझ में आया आपको। पूर्व आधुनिक काल, इस अवधि में लेखन और पहिए का आविष्कार हुआ, जिसने वैश्वीकरण के लिए एक परिवर्तनकारी अवधि को चिन्हित किया। तो दोस्तों यहाँ पर बहुत सामान्य बातें आपको बताई जा रही हैं। ये जो, ये जो मतलब काल था पूर्व आधुनिक काल, तो इस अवधि में लेखन और पहिए का आविष्कार हुआ, ये आपको यहाँ पर बताया जा रहा है। इसके अलावा बाद के पूर्व आधुनिक युग में मिस्र, रोम और चीन जैसे साम्राज्यों ने लंबी दूरी के संचार, सांस्कृतिक आदान प्रदान और तकनीकी नवाचार की सुविधा प्रदान की। चीन के व्यापक व्यापार मार्ग, विशेष रूप से रेशम मार्ग ने चीनी और रोमन साम्राज्यों को जोड़ा। जो रेशम मार्ग था उसने चीनी और रोमन साम्राज्यों को जोड़ा। इसके अलावा वैश्विक व्यापार नेटवर्क, जो उस समय जो मौजूदा वैश्विक व्यापार नेटवर्क था, तो उसने प्रवासन, जनसंख्या वृद्धि और प्रमुख विश्व धर्मों के प्रसार को प्रेरित किया। साथ ही साथ संक्रामक रोग शुरू हुए। मतलब दोस्तों यहाँ पर आपको बहुत सामान्य बातें बताई जा रही हैं कि यहाँ पर जो मतलब जैसे कि रेशम मार्ग था जिसके द्वारा व्यापार होता था, ठीक है, तो ये जो व्यापार नेटवर्क था इसने प्रवासन को बढ़ावा दिया। कई मत प्रवासन आप जानते हैं, ठीक है, जो माइग्रेशन होता है इसको बढ़ावा दिया, जनसंख्या वृद्धि हुई, ठीक है, कुछ जो धर्म थे जो कुछ प्रमुख तो उनका उनका प्रसार भी हुआ, साथ ही साथ संक्रामक रोग भी शुरू हुए। इसके अलावा यहाँ पर है प्रारंभिक आधुनिक काल, ठीक है, इसका 1500 से सत्रह सत्रह सौ पचास तक की अवधि का ये काल है प्रारंभिक आधुनिक काल। प्रारंभिक आधुनिक अवधि जो यूरोपीय पुनर्जागरण से शुरू पुनर्जागरण से लेकर ज्ञानोदय तक फैली हुई थी, ने यूरोप को वैश्वीकरण के उत्प्रेरक के रूप में देखा। यूरोप ने इस समय दुनिया के अन्य हिस्सों से नई तकनीकों को सीखा। यूरोपीय महानगरीय केंद्रों और सम्राटों द्वारा समर्थित पूंजीवादी प्रथाओं के उदय के कारण संयुक्त स्टॉक कंपनियों की स्थापना हुई, जिसने औपनिवेशिक निहितार्थ और सामाजिक परिवर्तनों के साथ एक वैश्विक आर्थिक परिदृश्य को आकार दिया। कहने का मतलब दोस्तों ये है कि ये दोस्तों यहाँ पर यही बताया जा रहा है कि जो समय था इसके इसमें यूरोपीय महानगरीय केंद्रों और सम्राटों द्वारा समर्थित पूंजीवादी प्रथाओं के उदय के कारण संयुक्त स्टॉक कंपनियों की स्थापना हुई, जिसने औपनिवेशिक निहितार्थ और सामाजिक परिवर्तनों के साथ एक वैश्विक आर्थिक परिदृश्य को आकार दिया।
इसके बाद है आधुनिक काल 1750 से 1980 तक। 18वीं शताब्दी के अंत में ग्लोब एक यूरोपीय प्रभुत्व वाला वैश्विक विनिमय नेटवर्क बन गया। प्रारंभिक आधुनिक काल के दौरान पूंजीपति वर्ग और पूंजीवाद के उदय ने व्यक्तिवाद और मुक्त बाजार विचारधाराओं द्वारा निर्देशित होकर वैश्वीकरण को तेज कर दिया। मार्क्स और एंगेल्स ने पूंजीपति वर्ग की वैश्विक बाजारों की खोज पर जोर देते हुए इस बदलाव पर ध्यान दिया। 19वीं शताब्दी में विश्व व्यापार, उपनिवेशवाद और विज्ञान और प्रौद्योगिकी के उदय में वृद्धि देखी गई, जिससे वैश्विक बुनियादी ढांचे और संचार को सक्षम किया गया। जनसंख्या विस्फोट, प्रवास और औद्योगिकरण ने सामाजिक और राजनीतिक आंदोलनों को जन्म दिया, जबकि चरम राष्ट्रवाद ने दो विश्व युद्धों को बढ़ावा दिया। द्वितीय विश्व युद्ध के बाद का युग परमाणु युद्ध के की भयावहता और वैश्विक लोकतांत्रिक शासन की संभावनाओं को संयुक्त राष्ट्र के माध्यम से लेकर आया, जो शीत युद्ध के कारण पूंजीवाद और समा, समाजवादी गुटों में विभाजित हो गया। देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपको यही बताया जा रहा है कि किस तरह से वैश्वीकरण हो रहा है। अलग-अलग चरणों में यहाँ पर आपको बताया जा रहा है कि अलग-अलग चरणों के दौरान किस तरह से वैश्वीकरण होता हुआ दिखाई देता है। तो यहाँ पर जो मैनफ्रेड स्टीगर हैं तो वो आधुनिक काल के अंतर्गत बताते हैं कि 18वीं शताब्दी के अंत में ग्लोब, जो पूरी पृथ्वी है, वो एक यूरोपीय प्रभुत्व वाला वैश्विक विनिमय नेटवर्क बन गया। इसके अलावा वो इसके अलावा बताते हैं आधुनिक काल में मैनफ्रेड स्टीगर कि 19वीं शताब्दी में विश्व व्यापार, उपनिवेशवाद और विज्ञान और प्रौद्योगिकी के यानी कि टेक्नोलॉजी के उदय में वृद्धि देखी गई, जिससे वैश्विक बुनियादी ढांचे और संचार को सक्षम बनाया गया। मतलब जो संचार है, जो वैश्विक बुनियादी ढांचा है, तो वो सक्षम बना। कहने का मतलब दोस्तों ये है कि 19वीं शताब्दी में विश्व व्यापार में बढ़ोतरी हुई, उपनिवेशवाद उस समय काफ़ी ज़्यादा मतलब हो रहा था, ठीक है, विज्ञान और टेक्नोलॉजी में मतलब बढ़ोतरी हुई, तो इससे क्या हुआ, वैश्विक बुनियादी जो ढांचा था वो सक्षम बना, संचार सक्षम बना। इसके साथ ही दोस्तों यहाँ पर यही बताया जा रहा है कि जनसंख्या विस्फोट यानी कि जनसंख्या में तेजी से वृद्धि, प्रवास और औद्योगिकरण ने सामाजिक राजनीतिक आंदोलनों को जन्म दिया, जबकि चरम राष्ट्रवाद ने दो विश्व युद्धों को बढ़ावा दिया। और द्वितीय विश्व युद्ध के बाद शीत युद्ध का प्रारंभ होता है और विश्व पूंजीवादी गुट और समाजवादी गुट में विभाजित दिखता है। तो यहाँ पर दोस्तों ये सामान्य बातें बताई गई थी। I hope यहाँ तक यह आपको समझ में आया होगा। इसके अलावा दोस्तों समकालीन काल 1980 के दशक के बाद।
1980 के दशक की शुरुआत से दुनिया भर में परस्पर निर्भरता और वैश्विक आदान प्रदान में उल्लेखनीय वृद्धि हुई, जो वैश्वीकरण में एक महत्वपूर्ण छलांग है। उन्नीस सौ इक्यानवे में सोवियत साम्राज्य के पतन और वैश्विक बाजार स्थापित करने की नव उदारवादी पहल ने इस गतिशीलता को बढ़ावा दिया। सूचना और संचार प्रौद्योगिकी आईसीटी सूचना और संचार प्रौद्योगिकी क्रांति के साथ मिलकर अविनियमन ने वैश्वीकरण को बढ़ावा दिया, जिससे इंटरनेट, वायरलेस संचार, डिजिटल मीडिया और ऑनलाइन सोशल नेटवर्किंग टूल के प्रसार के माध्यम से क्षैतिज नेटवर्क के विकास को सक्षम किया गया। इस समकालीन काल को वैश्वीकरण के रूप में व्यापक रूप से स्वीकार किया और समझा जाता है। दोस्तों, यहाँ पर यही बताया जा रहा है कि 1980 के दशक की शुरुआत से दुनिया भर में परस्पर निर्भरता बढ़ती है। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर बताया जा रहा है कि उन्नीस सौ इक्यानवे में सोवियत साम्राज्य का पतन हो जाता है, जिससे वैश्वीकरण को बढ़ावा मिलता है। इसके साथ ही इस टाइम पीरियड में, इस समय नव उदारवादी जो विचार है इसको भी बढ़ावा मिलता है, जिससे वैश्वीकरण को बढ़ावा मिलता है। इसके साथ ही सूचना और संचार प्रौद्योगिकी यानी कि इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी में क्रांति होती है, जिससे वैश्वीकरण को बढ़ावा मिलता है, जिससे इंटरनेट, वायरलेस संचार, डिजिटल मीडिया और ऑनलाइन सोशल नेटवर्किंग टूल के प्रसार के माध्यम से क्षैतिज नेटवर्क के विकास को सक्षम किया जाता है। मतलब जो संचार के जो साधन हैं, जो जो माध्यम है, तो उनको और भी ज़्यादा सक्षम किया जाता है। तो ये समकालीन काल था। I hope यहाँ पर ये बातें आपको समझ में आई होंगी। दोस्तों यहाँ तक अभी हमने वैश्वीकरण के इतिहास की मैनफ्रेड स्टीगर की संकल्पना को समझा, ठीक है। मैनफ्रेड स्टीगर के द्वारा वैश्वीकरण के इतिहास के बारे में जो बातें बताई गई हैं, हाँ अभी हमने उसको समझा है, ठीक है। पूर्व ऐतिहासिक काल, मैनफ्रेड स्टीगर की जो संकल्पना है उसमें हमने पूर्व ऐतिहासिक काल को देखा वैश्वीकरण के। इसके अलावा पूर्व आधुनिक काल, प्रारंभिक आधुनिक काल, आधुनिक काल और फिर समकालीन काल को अभी हमने समझा। तो यहाँ पर अभी हमने जितनी भी बातें की हैं वैश्वीकरण के इतिहास से संबंधित, वो मैनफ्रेड स्टीगर की संकल्पना से संबंधित हैं, ठीक है। अब हम दोस्तों यहाँ पर बात कर रहे हैं जॉर्ज रिचर की वैश्वीकरण की उत्पत्ति। मेरा दोस्तों कहने का मतलब यही है कि अलग-अलग जो विद्वान हैं दोस्तों, वो अलग-अलग तरह से वैश्वीकरण के इतिहास और उत्पत्ति को बताते हैं। म-, मतलब मुख्य रूप से तो यही है कि कई सारे जो विद्वान हैं वो मानते हैं कि जो वैश्वीकरण है वो प्राचीन समय की एक घटना है, मतलब प्राचीन समय से वैश्वीकरण होता चला आ रहा है। कुछ जो विद्वान हैं वो ऐसा मानते हैं और कुछ जो विद्वान हैं वो मानते हैं कि जो वैश्वीकरण है, जो ग्लोबलाइजेशन है, वो एक समकालीन घटना है, मतलब बहुत पुराना नहीं है। कुछ विद्वान ऐसा भी मानते हैं। अब यहाँ पर दोस्तों हम बात कर रहे हैं जॉर्ज रिचर की वैश्वीकरण की उत्पत्ति, मतलब अब इनके द्वारा जो भी बातें की गई हैं वैश्वीकरण से संबंधित, अब हम इसको समझ रहे हैं।
दोस्तों, अगर हम बात करें जॉर्ज रिचर की वैश्वीकरण की उत्पत्ति की अवधारणा को, अगर हम बात करें कि जॉर्ज रिचर ने वैश्वीकरण से संबंधित क्या-क्या बातें की हैं, तो यहाँ पर दोस्तों हम देखते हैं कि जॉर्ज रिचर ने वैश्वीकरण से संबंधित अलग-अलग विचार को यहाँ पर शामिल किया है। पहले यहाँ पे अभी हम देखेंगे हार्ड वायर्ड को समझेंगे अभी हम ये क्या है, फिर हम यहाँ पे बात करेंगे चक्रीय की कि ये एक विचार है वैश्वीकरण से संबंधित, फिर यहाँ पर हम बात करेंगे युग, और फिर यहाँ पे हम देखेंगे घटनाक्रम, ठीक है, अलग-अलग युग की भी बात करेंगे वैश्वीकरण से संबंधित, फिर हम घटनाक्रम को भी देखेंगे कि क्या-क्या मुख्य मुख्य कुछ घटनाक्रम रहे हैं वैश्वीकरण से संबंधित। इसके अलावा हम बात करेंगे व्यापक अधिक हाल के परिवर्तन के बारे में यहाँ पर हम बात करेंगे जो वैश्वीकरण से संबंधित है। मतलब यहाँ पर अगर हम बात करें तो हमें वैश्वीकरण से संबंधित अलग-अलग विचार देखने को मिलते हैं। देखिए दोस्तों, यहाँ पर जितने भी यहाँ पे मैंने नोट्स तैयार किए हैं, ये यहाँ पे मैंने जितने भी टॉपिक्स कवर किया है, ये मैंने डी यू एस ओ एल की बुक से ही कवर किया है। तो यहाँ पे हम बात कर रहे हैं जॉर्ज रिचर की वैश्वीकरण की उत्पत्ति, ठीक है। तो यहाँ पे पहला है हार्ड वायर्ड। तो यहाँ पे हार्ड वायर्ड एक हार्ड वायर्ड एक विचार है वैश्वीकरण से संबंधित। नयन चंदा का तर्क है कि वैश्वीकरण एक बेहतर और अधिक संतोषजनक जीवन की तलाश के लिए एक मौलिक मानव अभियान से उत्पन्न होता है। वह आरंभिक वैश्वीकरण का पता हिमयुग के अंत से लगाते हैं, जब पूर्वजों का एक छोटा समूह बेहतर भोजन और सुरक्षा की तलाश में अफ्रीका छोड़ गया था और पचास हजार वर्षों तक समुद्री तट, तटों पर भटकने और मध्य एशिया को पार करने के बाद अंततः सभी महाद्वीप महाद्वीपों में बस गया। चंदा ने बेहतर जीवन के लिए मानवीय आग्रह से जुड़े वैश्वीकरण के चार पहलुओं पर प्रकाश डाला: व्यापार या वाणिज्य, मिशनरी कार्य, साहसिक कार्य और विजय। हालाँकि यह दावा कि वैश्वीकरण मनुष्यों के लिए जन्मजात है, समस्याग्रस्त हो सकता है, क्योंकि वैश्वीकरण की घटना से पता चलता है कि हम वर्तमान में एक अलग वैश्विक युग में हैं। तो दोस्तों यहाँ पर एक विचार है हार्ड वायर्ड का, जिसमें नयन चंद्रा सॉरी नयन चंदा जी के विचार यहाँ पर हमें देखने को मिलते हैं, जो कि बताते हैं कि जो वैश्वीकरण है वो काफ़ी बहुत समय पहले से हुआ है, बहुत ही ज़्यादा बहुत प्राचीन समय के यहाँ पर ये बात करते हैं। वह आरंभिक वैश्वीकरण का पता हिमयुग हिमयुग के अंत से लगाते हैं, जब पूर्वजों का एक छोटा समूह बेहतर भोजन और सुरक्षा की तलाश में अफ्रीका छोड़ गया था। तो मैंने ये बातें आपको दोस्तों बताई दी, तो यहाँ पे सामान्य बातें हैं, समझ में आपको आ ही रहा होगा। लेकिन हाँ, मुख्य आप बातें ये समझिए कि यहाँ पर वैश्वीकरण से संबंधित एक विचार यहाँ पर रखा गया है हार्ड वायर्ड का। इसमें नयन चंदा जी के विचार हमें दिखाई देते हैं, जो कि जो कि मतलब ऐसा यहाँ पे ऐसी बात कर रहे हैं कि जो वैश्वीकरण है वो बहुत मतलब बहुत ही प्राचीन समय से हुआ है। तो यहाँ पर ये हिम युग की बात करते हैं कि हिम युग के अंत से वैश्वीकरण के आरंभ की बात करते हैं।
इसके साथ ही दोस्तों यहाँ पर वैश्वीकरण से संबंधित एक विचार है चक्रीय। देखिए वैश्विक पर वैश्वीकरण पर दूसरा परिप्रेक्ष्य इसे एक दीर्घकालिक चक्रीय प्रक्रिया के रूप में प्रस्तुत करता है। यह दृष्टिकोण उत्पत्ति के एक बिंदु की धारणा को खारिज करता है और इस तरह के बिंदु की पहचान को काफ़ी हद तक अप्रासंगिक अप्रासंगिक मानता है। इस परिप्रेक्ष्य के अनुसार वैश्वीकरण के ऐतिहासिक चक्र रहे हैं और चक्र स्वयं किसी विशिष्ट चरण या उत्पत्ति के बजाय सर्वोपरि महत्व रखते हैं। वर्तमान वैश्विक युग के विचार के विपरीत एक वर्तमान वैश्विक युग के विचार के विपरीत यह दृष्टिकोण बताता है कि अतीत में इसी तरह के वैश्विक युग हुए हैं। इसके अलावा यह अनुमान लगाया गया है कि जिसे अब एक नए वैश्विक युग या उसके चरम के रूप में माना जा सकता है, वह अंततः सिकुड़ जाएगा और गायब हो जाएगा, जिससे वैश्वीकरण की चल रही प्रक्रिया में एक नए चक्र का रास्ता बन जाएगा। दोस्तों हो सकता है कि समझने में आपको थोड़ा सा टफ लग रहा हो, लेकिन यही कहूँगा दोस्तों, बस आप सामान्य रूप से समझें, ठीक है। जितनी बातें आपको अच्छे से समझ में आ रही हैं उन्हें पूरी तरह से आप याद करने का प्रयास करें। देखिए यहाँ पर मैं आपको पूरी तरह से समझाने का प्रयास कर रहा हूँ टॉपिक को, लेकिन हो सकता है कि थोड़ा सा हार्ड लगे क्योंकि ये टॉपिक इतना भी ईजी नहीं है। वैसे टॉपिक इजी दोस्तों हो सकता है, लेकिन हमारे पास मतलब इतने ज़्यादा सोर्सेज भी नहीं है कि हम मतलब किन किन चीज़ों को ऐड करें। तो यहाँ पे मैं डी एस ओ एल को ही एक रेफरेंस के रूप में ले रहा हूँ, तो यहाँ पर मैंने उसी से संबंधित टॉपिक को ऐड किया है। तो ये जो टॉपिक है वो थोड़े से हार्ड हैं, ठीक है, लेकिन लेकिन दोस्तों फिर भी आप समझने का प्रयास करें। सामान्य रूप से जितनी भी बातें आपको समझ में आ रही हैं आप उनको याद करें, ठीक है। थोड़ा सा मतलब आप कोशिश करें, अगर कोई चीज़ आपको नहीं समझ में आ रही थोड़ी सी कोशिश करें कि समझने की, लेकिन फिर भी अगर आपको दिक्कत हो रही है किसी चीज़ में, किसी पॉइंट में, तो आप उसको बस सामान्य रूप से समझ लें, इतना इनफ है। मेरा दोस्तों यहाँ पर कहने का मतलब यही है कि जैसे कि देखिए देखिए दोस्तों, एग्ज़ाम में आपको पढ़ के जाना है, पूरी तरह आपको अच्छे से पढ़कर जाना है, ठीक है। आप प्रयास करें कि एग्ज़ाम में आप अपना पूरा सिलेबस कवर कर कर जाएँ, लेकिन फिर भी पूरे सिलेबस में अगर एक दो टॉपिक या दो चार टॉपिक अगर आपको हार्ड लगते हैं या कोई टॉपिक आपको हार्ड लग रहा है तो उसे सामान्य रूप से समझ लें, ठीक है। मतलब आपकी पूरी कोशिश होनी चाहिए कि आपको पूरा समझना है, लेकिन फिर भी अगर कोई टॉपिक हार्ड है तो उसे बस आप सामान्य रूप से समझ लें। I hope यहाँ तक आपको बातें समझ में आई होंगी। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पे हमें अभी मैं आपको चक्रीय के बारे में बता रहा था, अब इसका क्या अर्थ है तो देखिए ये जैसे कि अभी हमने बात की थी कि जब हमने मैनफ्रेड स्टीगर को पढ़ा था तो हमने यहाँ पर बात की थी, मैनफ्रेड स्टीगर ने अलग-अलग चरणों में वैश्वीकरण को बताया था, है ना, कि वैश्वीकरण का एक मतलब प्रागैतिहासिक काल है, फिर उसके बाद फिर आद मतलब कई सारे काल के बारे में बताया, फिर एंड में समकालीन काल के बारे में बताया, ठीक है। तो कई सारे चरणों में हमें वैश्वीकरण मैनफ्रेड स्टीगर की संकल्पना में दिखाई देता है। लेकिन यहाँ पर क्या है, चक्रीय ये जो अवधारणा है ये इसका मतलब दोस्तों ये है कि जो मतलब विश्व है तो उसमें कई सारे चक्र, चक्र के रूप में वैश्वीकरण होता है। विश्व में चक्र के रूप में वैश्वीकरण होता है, एक चक्र के रूप में। और ऐसे में कोई प्रारंभिक बिंदु या कोई मतलब जो अंतिम बिंदु है वो महत्वपूर्ण नहीं रह जाता है। आप दोस्तों यूँ भी कह सकते हैं कि वैश्वीकरण की एक लहर आती है, ऐसे यहाँ पर कहा जा रहा है कि एक चक्र के रूप में एक लहर आती है, एक चक्र पूरा हो जाता है फिर दूसरा चक्र प्रारंभ होता है, तो चक्रों के रूप में वैश्वीकरण होता है। ठीक है, ये यहाँ पर ये विचार का अर्थ ये है। I hope यहाँ पर ये आपको समझ में आया होगा। इसके अलावा दोस्तों युग, वैश्वीकरण की उत्पत्ति पर तीसरे परिप्रेक्ष्य में थेरबॉर्न वैश्वीकरण के छह अलग-अलग युगों, युगों या लहरों की पहचान करता है, जो चौथी से इक्कीसवीं सदी तक फैला हुआ है। धर्मों का वैश्वीकरण, यूरोपीय औपनिवेशिक विजय, अंतर यूरोपीय युद्ध, साम्राज्यवाद, द्वितीय विश्व युद्ध के बाद और शीत युद्ध के बाद। तो मतलब ये छह अलग-अलग युगों की बात करते हैं। ठीक है, थेरबॉर्न जो है वो अलग-अलग युगों की बात करते हैं वैश्वीकरण के, वैश्वीकरण के छह युगों की बात करते हैं। तो युग के, युग से संबंधित भी ये विचार है। वैश्वीकरण जो है मतलब अलग-अलग लहरों में आता है, अलग-अलग युगों में आता है। अभी हमने पहले जो बात की चक्रीय की, तो चक्रीय क्या था कि चक्र के रूप में, एक चक्र के रूप में वैश्वीकरण हो रहा है कि एक चक्र हुआ वैश्वीकरण का, फिर ये खत्म हो गया तो दूसरा चक्र प्रारंभ हुआ। अब इस चक्र के अंतर्गत वैश्वीकरण से संबंधित अलग-अलग मतलब जो भी मतलब चीज़ें हैं वो हुई। फिर नेक्स्ट जो आएगा, जो चक्र होगा वैश्वीकरण का, उसमें अलग-अलग जो चीज़ें होंगी वो वैश्वीकरण से संबंधित होंगी। मतलब यहाँ पर अलग-अलग चक्रों के रूप में वैश्वीकरण की बात की गई कि जो वैश्वीकरण होता है, ग्लोबलाइजेशन जो होता है, वो अलग-अलग चक्रों में होता है। यहाँ पर ये बात की, और यहाँ पर बात की गई है अलग-अलग युग कि अलग-अलग युग आते हैं, अलग-अलग लहरें आती हैं वैश्वीकरण की, कुछ ऐसे यहाँ पर बातें की गई हैं। इसे आप दोस्तों चरणों के रूप में भी कह सकते हैं कि अलग-अलग चरण हैं वैश्वीकरण के, तो कुछ ऐसे भी आप समझ सकते हैं। तो I hope घटनाक्रम, देखिए दोस्तों घटनाक्रम का अर्थ यही है कि कई बार कई ऐसी घटनाएँ होती हैं जो वैश्वीकरण में अपना योगदान करती हैं, तो उसी से संबंधित है यहाँ पर। यहाँ विशिष्ट घटनाएँ वैश्वीकरण की उत्पत्ति में योगदान करती हैं, उनमें से कुछ में शामिल हैं ईसा से पहले रोमन विजय, ईसाई धर्म और इस्लाम जैसे धर्मों का प्रसार, मध्य युग में व्यापार, अमेरिका की खोज, यूरोपीय उपनिवेशवाद, विश्व युद्ध और अन्य। वैश्वीकरण की उत्पत्ति में योगदान देने वाली अधिक विशिष्ट घटनाओं में शामिल हैं पहला trans Atlantic telephone cable, trans Atlantic यात्री जेट यात्रा, उपग्रहों का प्रक्षेपण, टेलीविज़न और उपग्रह संगतता, इंटरनेट और डिजिटल बैंकिंग का विकास और ट्विन टावर पर आतंकी हमले। तो यहाँ पर ये कुछ विशिष्ट घट अधिक विशिष्ट घटनाएँ हैं जिन्होंने वैश्विक वैश्वीकरण की उत्पत्ति में अपना योगदान दिया है। ट्रांस अटलांटिक का मतलब दोस्तों ये है जो अटलांटिक महासागर है उसके दोनों तरफ, जैसे कि दोस्तों यहाँ पर लिखा है ट्रा, ट्रांस अटलांटिक टेलीफोन केबल, तो इसका मतलब ये है कि जो अटलांटिक महासागर है उसके दोनों तरफ जो टेलीफोन केबल बिछाई गई हैं वो।
इसके अलावा यहाँ पर वैश्वीकरण से संबंधित एक विचार है, व्यापक अधिक हाल के परिवर्तन, मतलब जो हाल में जो व्यापक स्तर पर जो परिवर्तन हुए हैं, जिन्होंने व्यापक रूप से वैश्वीकरण में अपना योगदान दिया है वो। यहाँ तीन आंदोलनों पर विशेष रूप से चर्चा की गई है जो 21वीं सदी में ज़बरदस्त बदलाव लाए हैं। सबसे पहले द्वितीय विश्व युद्ध के बाद के युग ने संयुक्त राज्य अमेरिका के उद्भव को एक वैश्विक शक्ति के रूप में चिन्हित किया, जो दुनिया भर में सैन्य और आर्थिक प्रभुत्व को पेश करता है। इस अवधि में कूटनीति, मीडिया, हॉलीवुड और अन्य पहलुओं में अमेरिका का प्रभाव देखा गया, जो अमेरिकीकरण के विचार के साथ निकटता से जुड़ा हुआ। दूसरे बहुराष्ट्रीय निगम, बहुराष्ट्रीय कंपनियाँ वैश्वीकरण के अभिन्न अंग बन गए, जो राष्ट्रीय संस्थाओं से विश्व स्तर पर परिचालन करने वाले दिग्गजों के लिए विकसित हो रहे हैं। और अंत में सोवियत संघ के अंत और उन्नीस सौ इक्यानवे में शीत युद्ध की समाप्ति ने वैश्वीकरण को गति दी। आयरन कर्टन के टूटने ने पूंजीवाद और कम्युनिस्ट क्षेत्रों के बीच बाधाओं को खत्म कर दिया, जिससे दुनिया को व्यापक वैश्विक प्रवाह के लिए खोल दिया गया, जिसमें आप्रवासन, पर्यटन और आर्थिक लेन देन शामिल हैं। इस अवधि ने समकालीन वैश्वीकरण की ओर एक महत्वपूर्ण बदलाव को चिन्हित किया, जो द्वितीय द्वितीय विश्व युद्ध के बाद दायरे और तीव्रता में विस्तार कर रहा था। तो देखिए दोस्तों, व्यापक अधिक हाल के परिवर्तन, यहाँ पर तीन मुख्य बातें यहाँ पर की गई हैं जिन्होंने वैश्वीकरण में अपना बहुत ज़्यादा मतलब योगदान दिया है या एक बहुत बदलाव यहाँ पर देखने को मिलता है। तो यहाँ पर पहला है संयुक्त राज्य अमेरिका का उद्भव, कि किस तरह से संयुक्त राज्य अमेरिका का उद्भव हुआ सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद, एक बहुत महाशक्ति के रूप में मतलब उभरा। हालाँकि सोवियत संघ भी एक महाशक्ति के रूप में उभरा था सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद, लेकिन हम फिर आगे देखते हैं शीत युद्ध जब समा समाप्त हो जाता है, सोवियत संघ का विघटन हो जाता है, तो अमेरिका एकमात्र महाशक्ति रहता है। हालाँकि यहाँ पर यहाँ पर यही बातें की गई हैं। पहला कि संयुक्त राज्य अमेरिका का उद्भव, ठीक है, संयुक्त राज्य अमे, जो अमेरिका है वो सैन्य और आर्थिक शक्ति के रूप में इसका उद्भव होता है सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद, ठीक है, एक बहुत व्यापक परिवर्तन ये है। इसके अलावा बहुराष्ट्रीय निगम, ठीक है, अब जो जो मल्टीनेशनल कंपनीज हैं दोस्तों, तो वो वो भी मतलब बहुत तेज़ी से विकसित होती हैं। कई सारी मल्टीनेशनल नेशनल कंपनियां सामने आती हैं, एमएनसीज जो हैं वो सामने आती हैं। इसके साथ ही यहाँ पर तीसरी घटना है कि शीत युद्ध की समाप्ति हो जाती है और सोवियत संघ का विघटन हो जाता है, ठीक है, तो ये एक महत्वपूर्ण परिवर्तन है। तो यहाँ पर ये तीन परिवर्तन की बात की गई है। तो दोस्तों यहाँ तक अभी हमने जॉर्ज रिचर की वैश्वीकरण की उत्पत्ति से संबंधित जो भी मतलब विचार थे अभी हमने इसको देखा। इसके अंतर्गत हमने दोस्तों हार्ड वायर्ड हार्ड वायर्ड का जो विचार था इसको हमने समझा।
मतलब वैश्वीकरण से संबंधित हार्ड वायर्ड का एक जो विचार है, हार्ड वायर्ड ये जो विचार है वैश्वीकरण से संबंधित, इसको अभी हमने समझा। इसके अलावा हमने बात की चक्रीय, वैश्वीकरण का एक, एक विचार चक्रीय है। इसके अलावा युग, ठीक है, इसके अलावा घटनाक्रम और जो व्यापक जो परिवर्तन हुए हैं हाल के, हाल में जो व्यापक जो परिवर्तन है हाल के, उसको अभी हमने समझा। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर अभी हमने, हमें कुछ यहाँ पर बातें समझनी है, जैसे कि वैश्वीकरण क्या होता है, विवैश्वीकरण क्या है। इसके अलावा, इसके अलावा अभी हमें समझना है नव वैश्वीकरण क्या है और वैश्वीकरण के पश्चात समझना है। तो इसे दोस्तों मैं सामान्य रूप से आपको यहाँ पर बता दे रहा हूँ, ठीक है, सामान्य रूप से यहाँ पर मैं आपको समझा देता हूँ ये। हालांकि अगर आपको बहुत डिटेल में पढ़ना है तो आप चाहें तो एक बार ड्यू एस की रीडिंग से भी हेल्प, हेल्प ले सकते हैं। तो वैश्वीकरण का क्या अर्थ होता है दोस्तों, तो स्टार्टिंग में मैंने आपको बताया था कि playlist में आपको एक वीडियो मिल जाएगी, अगर आप उस वीडियो को देख लेंगे तो आपको काफ़ी अच्छे से वैश्वीकरण का अर्थ समझ में आ जाएगा, ठीक है। जो playlist है उसका लिंक आपको इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो वहाँ पर आप देखेंगे आपको वीडियो मिल जाएगी जिसमें मैंने आपको अच्छे से वैश्वीकरण समझाया है। फिर भी यहाँ पर एक बात, एक बार यहाँ पर कुछ बातें बता देते हैं। वैश्वीकरण क्या है, तो यह एक प्रक्रिया है जिसमें देश, संगठन और लोग एक दूसरे के साथ अधिक संबंधित होते हैं, जिस इसमें व्यापार, निवेश, श्रम, प्रवास और तकनीकी ज्ञान के आदान प्रदान शामिल होते हैं। मतलब यही है कि जो व्यापार है, निवेश है, श्रम है, श्रम प्रवास है, तकनीकी जो ज्ञान है दोस्तों, उसका आदान प्रदान इस, आदान प्रदान इसमें शामिल है। इसका प्रभाव स्वास्थ्य, सामाजिक संरचनाओं पर भी पड़ता है। बहुत सामान्य बातें दोस्तों यहाँ पर बताई गई हैं कि जो वैश्वीकरण है वो एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें देश, संगठन, लोग एक दूसरे के साथ अधिक संबंधित होते हैं, ठीक है। यहाँ पर ये सामान्य बातें बताई गई थी, I hope ये समझ में आया होगा आपको। बाकी मैंने आपको जो वीडियो बताई है आप उसे देख लेना, आपको अच्छे से क्लियर हो जाएगा। इसके अलावा विवैश्वीकरण, याद रखना विवैश्वीकरण इसका एक विपरीत विचार है। यह वैश्वीकरण की विपरीत प्रक्रिया है, इसमें देश, संगठन और लोग एक दूसरे से कम संबंधित होते हैं। इसका उद्देश्य वैश्वीकरण के प्रभावों को कम करना होता है। तो दोस्तों वैश्वीकरण क्या है, तो वैश्वीकरण दोस्त, दोस्तों मैंने आपको समझा दिया। जो विवैश्वीकरण है दोस्तों, विवैश्वीकरण वैश्वीकरण की विपरीत प्रक्रिया है। इसमें क्या होता है, इसमें वैश्वीकरण के प्रभावों को कम मतलब किया जाता है, या कभी कई बार ऐसी घटनाएं होती हैं जिससे ऐसा लगता है कि वैश्वीकरण कम हो रहा है, तो, तो उस घटना को विवैश्वीकरण के रूप में मतलब वि विवैश्वीकरण के रूप में व्यक्त किया जाता है। तो विवैश्वीकरण का अर्थ आपको समझ में आ गया कि विवैश्वीकरण में क्या होता है, ये एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें वैश्वीकरण के प्रभावों को प्रभाव कम होते हैं, वैश्वीकरण का जो प्रभाव होता है वो कम होता है। इसके अलावा नव वैश्वीकरण, ये, ये यह एक अवधारणा है जिसका मुख्य उद्देश्य वैश्वीकरण की मौजूदा स्थिति में सुधार और परिवर्तन करना है ताकि इसके नकारात्मक प्रभावों को कम किया जा सके। तो दोस्तों नव वैश्वीकरण क्या है, तो इसका उद्देश्य यही है दोस्तों, जो वैश्वीकरण है, जो वैश्वीकरण है उसकी स्थिति में सुधार किया जाए, उसमें परिवर्तन किया जाए और जो नकारात्मक प्रभाव हैं वैश्विक जो ग्लोबलाइजेशन है उसके जो नेगेटिव जो इम्पैक्ट पड़ रहे हैं, जो नकारात्मक प्रभाव हैं उसको कम किया जाए, ये इससे संबंधित है। इसके अलावा वैश्वीकरण के पश्चात को अतीत में वैश्वीकरण को परिभाषित करने वाले सिद्धांतों के पुनर्मूल्यांकन की विशेषता वाले वैश्विक आर्थिक और राजनीतिक परिदृश्य में संभावित बदलाव के रूप में समझा जा सकता है। यह अवधारणा इस विचार से उत्पन्न होती है कि वैश्विक एकीकरण की गति और प्रकृति धीमी हो सकती है या एक अलग रूप ले सकती है। देखिए दोस्तों, वैश्वीकरण के पश्चात, अब ये जो विचार है दोस्तों वैश्वीकरण के पश्चात, पश्चात मतलब क्या है, बात का, तो यहाँ पर यही बातें हो रही हैं। वैश्वीकरण के पश्चात का मतलब ये है कि जो वैश्वीकरण हो है या जो वैश्वीकरण हुआ है, ठीक है, उसमें जो परिवर्तन आ रहे हैं, जो संभावित जो बदलाव आ रहे हैं या आ सकते हैं, तो उससे संबंधित है ये। तो बहुत सिंपल है, वैश्वीकरण के पश्चात मतलब जो वैश्वीकरण है तो उससे उसमें संभावित बदलाव के रूप में इसे समझा जा सकता है। यह अवधारणा इस विचार से उत्पन्न होती है कि वैश्वीकरण एकीकर वैश्विक एकीकरण की गति और मतलब देखिए दोस्तों, जो वैश्वीकरण है उसमें परिवर्तन तो आ ही रहा है और आएगा, है ना, तो वही उसी से उसी से संबंधित है ये वैश्वीकरण की, वैश्वीकरण के पश्चात का जी ये जो विचार है ये इसी से संबंधित है। जैसे कि वैश्विक एकीकरण की गति और प्रकृति धीमी हो सकती है या एक अलग रूप ले सकती है, मतलब ये है कि एक संभावित बदलाव की बात कर रहा है कि गति धीमी हो सकती है, तेज भी हो सकती है ना, तो एक मतलब एक यहाँ पर एक संभावित बदलाव के रूप में इसे समझा जा सकता है। I hope दोस्तों यहाँ तक आपको सारी बातें अच्छे से क्लियर हुई होंगी। उम्मीद करता हूँ दोस्तों यहाँ तक आपको सारी बातें सही से समझ में आई होंगी। दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और comment करके अपना फीडबैक ज़रूर दें। Thank you.